तो मैं आज आपको 2001 में रिटायर हुए बंदे और 2010 में रिटायर हुए बंदे का पैंशन का कैलकुलेशन करके आपको सुविग्या में दिखाऊंगा लाइब जो की गौर्ब्मेंट का ऑथराइज PCDA इलाबाद का वेबसाइट का एक फैसिलिटी है सुविग्या उसको जब 1st OROP मिला तो उसका पैंशन कितना बन गया वो घाटे में रहा फाइदे में रहा वो सारा चीजे इस वेबसाइट में डिटेल्स में आता है दोस्तों कि पैंशन कितना है उसका 1st OROP में रिवाइज होकर कितना बना है तो इतनी एक अच्छी फैसलिटी हमारे हाथ में हमारे पास थी जिसके बारे में जानकारी नहीं होने की वज़े से बहुत सारे लोग उसको इसको इस्तमाल नहीं करते हैं नमस्कार, बंद मातरम दोस्तों, आप सब का स्वागत है सानिक पाठसाला में। सानिक पाठसाला के इस वीडियो में। मैं आप सब एक ऐसी जानकारी दे रहा हूँ दोस्तों, एक ऐसी चाहा रहा हूं, छो लाइब करके आपको दिखाने मा मुझे के आप सकेंगे। इसे पहले कि मैं वीडियो में आगे बढ़ू आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूं अगर आप पहली वार चैनल में विजिट कर रहे हैं या मेरे वीडियो को पहली वार देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बगल के बेल आइकन को भी दवाएं ताकि जो भी वीडियो में इस चैनल पर अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे और अगर वीडियो अच्छे लगते हैं तो दोस्तों के साथ सेर करें लाइक करें और कॉमेंट भी जरूर करें दोस्तों और आप सब से रिक्वेस्ट है इस व एक authentic government का website PCDA इलावाद जो हमारा pension regulate करता है आप सब को पता है जो हमारा pension sanctioning authority है जो हमारा PPO का sanctioning authority है वो है PCDA इलावाद और आप सब ने बहुत बार computer के अंदर PCDA इलावाद का website को देखा भी होगा तो PCDA इलावाद के उसी website के अंदर एक ऐसी facility है जोस्तों जिसके बारे में साहिधी आपको किसी ने बताया होगा साहिधी किसी YouTube channel में आपको बताया गया होगा लेकिन आप मेरे साथ जुड़े रही है ऐसे बहुत सारी चीज़ें जैसे online RTI हो गया उसके बारे में मैंने आप कुछ details upload करके वहां से बहुत सारी जानकारी ले सकते हैं तो मैं आज आपको 2001 में रिटायर हुए बंदे और 2010 में रिटायर हुए बंदे का pension का calculation करके आपको सुविग्या में दिखाऊंगा live जो की government का authorized PCDA इलावाद का website का एक facility है सुविग्या उस सुविग्या में जाऊंग 2010 में रिटायर हुए एक बंदे का दोनों का मैं pension को calculation करके दिखाऊंगा दोस्तों आपको OROP जो पहला OROP मिला उसके बारे में भी उसमें जानकारी मिलेगी दोस्तों अगर किसी बंदे का pension कुछ एक particular pension बना होगा तो उसको जब first OROP मिला तो उसका pension कितना बन गया वो मैं आप सबको ले चलता हूं computer के मेरे screen पे जहां पर मैं आप सबको सुविग्या के बारे में सुविग्या में live example करके मैं दिखा रहा हूं जो कि 2001 और 2010 के pensioner के बारे में details डालके मैं आपको उसका output दिखाऊंगा ताकि आप लो लाइव उस चीज को समझ सके तो चलिए चलते लिंक इसमें क्लिक करेंगे हम जैसे हम इसके इसमें क्लिक करेंगे अब हम पहुंच जाएंगे PCDAP प्राया ग्राज यानि की PCDA इलावाद का official website में अब देखिए दोस्तों इसमें उपर बहुत सारे facilities हैं home ऐसे करके बहुत सारी चीज़े हैं उसी में से एक facility है सुविग्या जिसके बारे मैं आज में बताओंगा इसके अलावा भी इसमें आपका जो life certificate अपडेट हुआ नहीं हुआ इसके बारे में भी बहुत सारी जानकरी हम इस website से ले सकते हैं तो इसी website का इस्तमाल का एक बहुत ही मतलब आसान तरीका में आपको सुविग्या जो आप देख पा सुविग्या यह देखिए सुविग्या वाले जो website का link है वहां हम पहुंच गए यह लेखा नगर जो है प्रदान नियंतरक pension के उसमें तो इसमें commission officer family pension सब कुछ है तो इसमें से हम PBOR pension को select करेंगे PBOR pensioner को PBOR pensioner को जैसे select करके हम click करेंगे यह खुल गया देखिए दोस्तों pre-2006 retirees before 1 January 2000 चे और post-2006 retirees after 1 January 2000 चे तो हम सबसे पहले उपर वाला option क्लिक करेंगे pre-2006 उसके बाद में फिर post वाला भी हम करेंगे तो हम पहले करते हैं pre-2006 retirees में click जैसे इसमें click करेंगे यह देखिए दोस्तों service more than 15 year service less than 15 year service या reserve is pension तो हम चलेंगे more than 15 year service वाले option में click करेंगे जैसे हमने more than 15 years अभी देखिए army, navy, air force, dhc का option है हम army में click करेंगे जैसे हमने army में click किया अभी एक page खुल गया जिसमें हमने अभी details बरना है दोस्तों यहां details बरेंगे और इसके एवज में जो data आएगा बहुत ही जानकारी दायक data आएगा देखिए दोस्तों यह PCDA इलावाद का official website में जा करके हम यह कारवाई कर रहे हैं तो सबसे पहले हमने इसमे data बरना है, सबसे पहले हमने बरना है date of birth तो जो pre-2006 वाले retire उसका date of birth हम भरते हैं 6 अगस्त 1964, 6 अगस्त 1964 का जो उनका जन्म का जो date रहा होगा वो भर रहे हैं मैंने एक normal एक pensioner को लिया था जो 64 उनका date of birth था, अभी date of discharge हम भर रहे हैं 30 सितंबर 2001 यानि कि pre-2006, 6 pay commission से पहले वाले pensioner है ये, तो हम 30 सितंबर 2001 का pensioner है ये, rank बरते हैं हम सिपाई दोस्तों अभी जो rank का option है हम सिपाई बर देते हैं, आपका जो rank है उसी साफ से आप बरिएगा, आपका जो भी rank है उसी साफ से आप select किजिएगा ये मैंने example के तोर पे लिया है, तो group हमने बरना है Y, क्योंकि हमोमन जितने भी maximum लोग है वो group Y वाले ही हैं तो group Y वरेंगे, आगे qualifying service, तो सिपाई ये तो obviously 17 साल service होगा, 17 साल और 0 महीने और day तो पूरे के पूरे 17 साल नहीं होता, किसी किसी का आगे पीछे होता है, तो 10 दिन एक ले लेते हैं हम, 17 साल, 0 महीने और 10 दिन भर लेते हैं, अब इसमें submit करना है, तो उससे पहले आप सिपाई, उसके बाद group बरा हमने, Y उसके बाद qualifying service बरा, 17 साल, 0 महीना और 10 दिन, अब इसके बाद हम करेंगे इसको submit, जैसे हम इसको submit करेंगे दोस्तों, submit में click करते ही, अभी कुछ details आया, एक, October 2001 का उसका pension आया है, 1459 यानि कि 1469, उसको confirm में click करेंगे, जैसे हम confirm में click हमारे पास ओडाटा निकल के आ गया, जो हमें चाहिए था, आप देखिए दोस्तों, इसमें बंदे का basic details उपर आया, उसके बाद जो pension उसका fix किया गया, यानि कि सिदंबर का retiree है, तो 1 October 2001 को जो pension उसका बना था 1469 रुपे, फिर आगे 1 April 2004 में revise हो के 2189 रुपे बना, उसके पास जो है, समय समय पर जैसे revision वगरा होता रहा, उसके साथ उसका pension बढ़ता रहा, फिर 6th pay commission में जाकर के, 1 January 2006 में उसका pension बन गया है, 6th pay commission में 5125 रुपे बना दोस्तों, तो 5125 बना, उसके बाद फिर 24 सितंबर 2012 को उसका 5481 बना, और जो हमारा जो जो चीज जानकारी लेना चाते हैं, ओन रेंग, ओन पेंशन का आप देखिए दोस्तों, 1 July 2014, इसके ठीक नीचे, 1 July 2014 जो है, उसका pension और रुपी में revision होकर के, 6,665 रुपे बन गया दोस्तों, 5,480 से 6,665 रुपे उसका revision होकर के बना, उसके बाद फिर आप देखिए, 7th pay commission जब लगा, 7th pay commission यानि कि 1 July 2016 में उसका pension revision होकर के, 17,130 रुपे बना, तो ये रहा दोस्तों, सुविग्या का दिया हुआ calculation, जो की एक authentic government का PCDA website, उसके नीचे आप देखिए, disability pension का भी आप डाल सकते हैं, जैसे disability pension को हमने डाला, उसको yes किया, आगे फिर whether, invalid को भी no कर दिया, हमने उसके बाद आगे जाल 2001 से हम मान के रखते हैं, तो 1 October 2001 से हम disability मान के चलते हैं, जो 1 October, क्योंकि 1 October 2010, 2001 का सोरी retiree है, ये pensioner, तो 1 October 2001, यानि कि जो उनका pension आने का date है, 30 सितंबर तक service में थे, तो ये रहा, 1 October 2001 को हमने लिया उनका disability date, और disability pension का start वाला date भी वही ले ले लेते हैं, 1 October 2001, अब उनका disability pension भी आ जाएगा, और ORP में कितना disability pension रिवाइज भी आ जाएगा, सब्मिट में क्लिक करेंगे, अब इसके बाद फिर ये रही है, 775 रुपे उनका initial disability pension मिला था इस pensioner को, उसको हम अभी जैसे submit करेंगे, correct करके submit करेंगे, ये देखिए दोस्तों, उपर उसक इसके वाले दो लाइन आप देख रहे होंगे, सबसे पहले मिला उसको 775 रुपे, उसको basic disability pension मिला, उसके बाद मिला है, ORP में जो रिवाइज हुआ है, 2000 रुपे, ये basic है, इसके उपर DAV लगना है, तो हम इसको print भी ले सकते हैं, देखिए दोस्तों, तो इतनी facilities इसमें है, ये देखिए, कितनी सारी चीज़ें हम जानकार इस उभी क्या से ले सकते हैं, अब दुबारा चलते हैं, पोस्ट 2006 वाले का करते हैं, अब हमने pre किया था, आप चलते हैं, पोस्ट 2006, यानि कि 6 Pay Commission के बाद जो बंदा रेटायर हुआ है, उसके बारे में, अब ये देखिए, more सब्सक्राइब जादा डालना पड़ेगा, तो रेंक सिपाई, ग्रूप हुआ ही, उसके बाद अब हम उसका जो है, डेट अब बर्थ हम डाल रहे हैं, जो मतलब पोस्ट 2006, यानि कि 7 जून 1973 लेते हैं, इसका हम ने एक पर्टिकुलर पेंशनर का मैंने ले रखा है, मैंने रखा है, उसी को मैं भर रहा हूँ, तो 7 जून 1973 डेट अब बर्थ, अब डेट अब डिश्चार्ज उसका डाल देते हैं हम, डेट अब डिश्चार्ज हम डाल देते हैं 30 जून 2010, दोस्तों, हम 30 जून 2010 डिश्चार्ज डेट क्योंकि पोस्ट 2006 का भी कर रहे हैं, यानि कि 6 पे कमिशन के बाद जो रिटार हुआ उसका कर रहे हैं, तो 30 जून 2010 का हम डेट यहां ले लेते हैं, अब आगे हमने डालना है क्वालिफाइंग सर्फिस, यानि कि सिपाई दिया था तो 17 साल, ठीक है, 17 साल, 0 महिना और 10-15 दिन कुछ डाल देते हैं, चलिए इसमें 15 दिन ड पे बेंड, यह देखिए, 6 पे कमिशन के बाद पे बेंड शुरू हो गया था, 5,200 से 20,200 तक था सिपाई का, PV1 में, तो इसका मान लीजिए, हम पे डाल देते हैं, 8,000 रुपे डाल देते हैं, आपका जितना है, आप उतना डालिएगा, जब आप अपना कैलकुलेशन कर रह हो गया था, मिल्टरी सर्विस पे शुरू में, एक जनुरी 2006 से 2000 रुपे सुरू हो गया था, तो 2000 रुपे मिल्टरी सर्विस पे भी इसमें आएगा, तो अभी उसके आगे फिर यह देखिए, एवरेज इमोलुमेंट्स आफ लास्ट 10 मॉंस, इसके बारे में मैं अलग से व पेंशन का पूरा डीटेल से आगया, उपर वो डीटेल से आगया है, जो हमने भरा है, जैसे सिपाई है, उसका बेसिक पे इतना है, यह है, 17 साल, 0 महिना, 15 दिन, और 30 जुन 2010 का रिटाइरी, यह सारा चीज आगया, जो हमने अलड़ी उस फॉर्म में भरा था जब बर्ते ट रुपे आप देखिए, 6650 रुपे बना है, वन रेंग होन पेंशन में, एक जुलाई 2017 से, जो फर्स्ट ओवा रुपी मिला, उसमें यह 6665 मिला, और आप फैमिली पेंशन, फैमिली पेंशन का भी इसमें केल्कुलेशन दिखा रहा है, जो कि अगर एन्हांस्ट फैमिली पे तो 3690 बेसिक फैमिली पेंशन होगा, उसके आगे disability का इसमें भी option है, तो disability को हम yes करेंगे, तो आगे जैसे हमने pre 2006 का बढ़ा था, वो इसे ही post 2006 का भी भर सकते हैं, तो देखिए, सुभिग्या एक ऐसा फैसलिटी है, जो की PCDA इलाबाद का वेबसाइट का ही एक हिस्सा है, जो government का बिल्कुल authentic website है, तो यह ऐसी चीजे हम इस्तमाल करना हमें सीखना चाहिए, आप से request है, आप भी इसको इसको इस्तमाल करें, तो दोस्तों, अभी आप लोगों ने देखा, सुभिग्या जो एक ऐसी facility है, हमारे पास है, हमारे हाथ में, हमारे computer में, कभी भी आप click करो PCDA, इलावाद का website में जाओ, सुभिग्या में जाओ, और किसी भी बंदे का date of birth, उसका date of discharge, उसका total service का वो करो, उसका basic pay कितना था, उस टाइम में वो डालो, उसका पूरा details निकल जाता है, दोस्तों की pension कितना है, उसका first OROP में revise हो के कितना बना है, तो इतनी एक अच्छी facility ह हमारे हाथ में, हमारे पास थी, जिसके बारे में जानकारी नहीं होने की वज़े से, बहुत सारे लोग उसको इसको इस्तमाल नहीं करते हैं, तो आप सबसे मेरा request है, ऐसी चीज़ों को इस चैनल में बने रही है, ताकि आपको ऐसे बहुत सारे ग्यान की चीज़े, बहुत स इस वीडियो में यही थी जानकारी सुभी ग्या के बारे में मैं आप से को बताने के लिए आया था अगले किसी वीडियो में और जानकारी दायक आप से सरोकार रखने वाली चीज़े आप से रिलेट रखने वाली समाचारों को लेकर के या आप से डॉकुमेंटेशन फाइने सेल चीजों को लेकर मैं फिर से आज ही रो जाओंगा तब तक के लिए जाइन दोस्तों